Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज हम अपनी जो MCQ की सीरीज़ है उसको फिर से एक बार कंटिन्यू करते हैं और इस बार हम इसको पूरा करेंगे, ठीक है। तो हमने इससे पहले ई एम आई तक जो है MCQ अपलोड कर दिए हैं और अब हम Alternating current से शुरू करने वाले हैं, ठीक है। और बेटा जो MCQ की वीडियो होंगी वो आप लोगों की हेल्प करने के लिए, क्योंकि पेपर में MCQ बहुत आएंगे, ठीक है। अठारह नंबर के करीब करीब जो है आपके MCQ हैं। और मैं आप लोगों को एक बात बोलूँगा यार कि ये जो क्वेश्चन मैं करवाता हूँ इन लोगों से आप लोगों की हेल्प ज़रूर होगी, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो बहुत बार पहले बोर्ड्स में पूछे गए हैं किसी न किसी साल के अंदर, ठीक है। तो एक बार इन पर नज़र मार लेना और तुम्हारे पास टाइम है तो आप और भी MCQ कर सकते हो। तो अभी हम करने वाले हैं एसी के MCQ, class 12 Physics का ये हमारा चैप्टर नंबर सेवन्थ है भाई साहब, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम है फिजिक्स के रिगार्डिंग, अगर नोट्स चाहिए, कोई लेक्चर चाहिए, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल है sunil jangra sir के नाम से, इसको ज्वाइन कर लीजिए फटाफट से। इसमें मैं पूरे के पूरे जो नोट्स हैं, अपनी जो फ्री लाइव क्लासेस हैं बेटा, उन सब के लिंक यहाँ पे भेजता रहता हूँ, तो आप लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। अगर आप लोगों को कोई इशू आ रहा है फिजिक्स के रिगार्डिंग तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, sunil jangra 26 के नाम से मेरा इंस्टाग्राम पर हैंडल है, और आप लोगों को जो भी क्वेश्चन हो वहाँ पे पूछ लेना, मैं रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ाते हैं बिना किसी देरी के इस क्लास को और पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? Alternating current can not be measured by DC ammeter. देखो यार यहाँ पे ना आंसर आप लोगों को साथ के साथ मिल रहा है, लेकिन आंसर मात्र से, सिर्फ आंसर मात्र से आप लोगों का फायदा नहीं होने वाला, तो इसलिए सब चीज़ों का एक्सप्लेन किया जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ इसलिए लगाया जाता है कि जब आप लोगों को पीडीएफ सेंड करी जाए तो सोल्यूशन के लिए आपको पता हो यार इसका आंसर ये रहने वाला। Alternating current can not be measured, can not be measured by DC ammeter because, can not be measured by DC ammeter because. ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है यार, सुनो ध्यान से। देखो हमारे पास जो डीसी एमीटर है, क्या है, जो डीसी एमीटर है उसके अंदर क्या होगा, मैग्नेट्स लगे होंगे, फिक्स मैग्नेट होंगे, नॉर्थ एंड साउथ, यस और नो। उसके बीच में क्या होगी, कॉइल होगी, है ना। तो जब हम एसी करंट को उसके अंदर से पास करेंगे, जब एसी करंट को पास करेंगे, एसी करंट का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव पास हो रहा होगा, ठीक है। जब मान लो करंट पास हुआ पॉजिटिव, मतलब एक साइकिल पास हुआ, हाफ साइकिल पास हुआ पॉजिटिव, तो जो कॉइल है उसके ऊपर क्या लगेगी, टॉर्क, और टॉर्क क्या करेगी, उसको घुमाने की कोशिश करेगी दूसरी डायरेक्शन में। लेकिन जैसे ही करंट जाएगा, जैसे ही करंट जाएगा, मतलब करंट ने जैसे ही अपनी डायरेक्शन को रिवर्स किया तो टॉर्क की डायरेक्शन दूसरी साइड हो गई। तो इसका मतलब जो नेट टॉर्क हो जाएगी, नेट टॉर्क हो जाएगी, इसका मतलब वो क्या हो जाएगी भाई साहब, ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो अब लोग बोलना कि एवरेज वैल्यू जो होगी कंप्लीट साइकिल के लिए वो ज़ीरो होती है, इसकी वजह से वो मेज़र नहीं कर पाता है। एक्चुअल रीज़न मैंने तुम्हें बता दिया है। ओके बेटा, चलो next. In an AC circuit current की वैल्यू तुम्हें दी हुई है, मतलब करंट की इक्वेशन दी हुई है। The time required for the current to achieve its peak value will be, मतलब तुम्हें ये बोला गया कि टाइम निकालो जब इसकी पीक वैल्यू को अचीव किया जा सके, किसकी, करंट की। देखो आप लोगों को इक्वेशन दी गई है, I is equal to कितनी है, I naught sine omega t है भाई साहब, ठीक है। अब वो बोला कि आई नॉट की वैल्यू भी आई नॉट हो जाए, मैक्सिमम वैल्यू तो आई नॉट ही है ना, पीक वैल्यू तो आई नॉट ही है। तो यहाँ पे क्या आएगा साइन, अच्छा ये टू ओमेगा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कितना है, टू नहीं है, दो सौ है, सो सॉरी यहाँ पे कितना है दो सौ, दो सौ पाई टी है, है ना। तो यहाँ पे साइन टू हंड्रेड पाई टी ऐसे हुआ। इन्होंने बोला ना कि इसकी वैल्यू को पीक करना चाहते हैं, तो पीक करेंगे तो इसका मतलब यहाँ से हमें मिला कि जो साइन टू ओमेगा मतलब टू हंड्रेड पाई टी है उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है भाई, ठीक है। अगर साइन टू हंड्रेड ओमेगा टी की वैल्यू वन है तो इसका मतलब एंगल की वैल्यू पाई बाई टू होगी, क्योंकि साइन नाइन्टी ही वन होता है, और एंगल कौन है यहाँ पे, ये, तो इसका मतलब दो सौ pi t is equal to हो गया पाई बाई टू, है ना। तो पाई से पाई कैंसिल, तो यहाँ से हमें पता लगा कि टी की वैल्यू कितनी आ रही है, वन बाई फोर हंड्रेड सेकेंड आ रही है। तो आंसर हो गया भाई साहब, क्लियर है। कई बच्चे इसको वन बाई हंड्रेड लिख देते हैं, तो वन बाई हंड्रेड नहीं होगा, वन बाई फोर हंड्रेड ही होने वाला है। कैसे सॉल्व होगा वो मैंने तुम्हें बता दिया है, ठीक है। और जितना जल्दी हो सके इस वीडियो को हम छोटा रखेंगे ताकि पंद्रह बीस मिनट में तुम्हें रिवीजन हो जाए भाई साहब, मतलब जितने एमसीक्यू मैं करवा रहा हूँ वो बहुत अच्छे से हो भी जाए और अच्छे से रिवाइज भी हो जाए। Next, a generator produces a voltage that is given by V is equal to two forty sine one twenty t, ठीक है। मतलब V की इक्वेशन दी है, कितनी है, दो सौ चालीस साइन वन ट्वेंटी टी, मतलब ओमेगा टी होता है ना, उसको वन ट्वेंटी टी बोला है। टी जो है वो सेकंड के अंदर है, आप लोगों को फ्रीक्वेंसी बतानी है, तो फ्रीक्वेंसी बता देते हैं यार, कौन सी बड़ी बात है। देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर हम देखें ओमेगा टी जो होता है वो किसके बराबर है, यहाँ पे वन ट्वेंटी टी के बराबर है, मीन्स ओमेगा की वैल्यू आ रही है एक सौ बीस। तो ओमेगा कितना होता है, टू पाई फ्रीक्वेंसी, ये होगा एक सौ बीस, तो फ्रीक्वेंसी कितना हो गया एक सौ बीस के नीचे टू पाई। इसको सॉल्व करना, इसको सॉल्व करना नाइनटीन पॉइंट वन कुछ आंसर आएगा, तो नाइनटीन आ गया आप लोगों का क्या फ्रीक्वेंसी, ठीक है, हर्ट्ज हो गया। क्लियर है इतना, येस और नो? इतना क्लियर है भाई साहब, सभी को क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। और मैं कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ, मतलब मोबाइल में ही कैलसी चला लेते हैं, क्या ही दिक्कत है, ठीक है, ताकि बाकी की कैलकुलेशन भी साथ के साथ चलती रहे। अब आगे तुमसे क्या बोला गया है, आगे तुमसे बोल रहा है कि तुम्हें निकालना है आरएमएस वोल्टेज। भाई अगर आरएमएस वोल्टेज निकालना है तो वी आरएमएस लिखेंगे और इसको लिखेंगे V naught by under root two. तो वी नॉट यहाँ पे कितना है, इस इक्वेशन में वी नॉट कितना है दो सौ चालीस, तुम्हें इक्वेशन ऑलरेडी पहले से पता होनी चाहिए, तो दो सौ चालीस के नीचे लिखेंगे अंडर रूट टू। तो भाई अगर मैं दो सौ चालीस को डिवाइड करूं, एक मिनट, हम्म, अगर मैं दो सौ चालीस को डिवाइड करूं कितने से, अंडर रूट टू से, अंडर रूट टू से, तो हमें मिलता है one sixty nine point seven zero, ठीक है, one sixty nine point seven zero मिल रहा है ना, मतलब लगभग लगभग एक सौ सत्तर आप आंसर बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन लिखा नहीं हुआ। ओके बेटा, इस तरीके से आप ये क्वेश्चन कर सकते हो, कुछ भी नहीं है इनके अंदर, सिंपल आप लोगों को इक्वेशन पता होनी चाहिए और कुछ भी नहीं है। ओके चलो next, in case of an inductor क्या होता है भाई? आप लोगों को पता होगा कि इंडक्टर के केस में जो वोल्टेज होती है वो लीड करती है किसको, leads the current by pi by two, ठीक है। Means V is equal to आप लिखोगे V naught sine omega t plus pi by two, और करंट आप लिख सकते हो I is equal to I naught sine omega t आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। या फिर आप ऐसे लिख सकते हो कि V को लिख सकते हो V naught sine omega t, V को लिख सकते हो V naught sine omega t, ऐसे लिख सकते हो, और I को आप ऐसे लिख सकते हो I naught sine omega t minus pi by two, मतलब करंट पीछे है भाई साहब, लैग कर रहा है करंट पाई बाई टू से। क्लियर हुआ? इसका मीनिंग भी वही है और इसका मीनिंग भी वही है। तो यहाँ पे देख लो कौन सा ऑप्शन है, voltage lead the current by pi by four ये नहीं है, voltage leads the current by pi by three ये भी नहीं है, voltage leads the current by pi by two, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर होगा हमारा सी, सी आंसर रहने वाला भाई साहब, ठीक है। ओके बेटा, अगर किसी को कोई भी दिक्कत आए कमेंट सेक्शन में बता देना, सारे के सारे डाउट आप लोगों के क्लियर कर दिए जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट पूछा गया which of the following curve correctly represent the variation of capacitive reactance with frequency. मतलब तुमसे बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा curve X C and frequency के बीच का रिलेशन सही मतलब ग्राफ बताता है। तो तुम्हें सबसे पहले पता होना चाहिए यार एक्स सी क्या होता है, वन अपॉन में सी ओमेगा होता है, और ओमेगा की वैल्यू कितनी होती है, टू पाई फ्रीक्वेंसी होती है। मीन्स एक्स सी की वैल्यू कितनी होगी, one upon two pi frequency omega होगी। नहीं ओमेगा तो हमने लिख दिया ना, सी होगा यहाँ पे, ओमेगा तो हमने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे सी होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, सी होगा। अब ध्यान से सुनो, तो यहाँ पे एक्स सी जो है वो इन्वर्सली है किसके साथ, फ्रीक्वेंसी के साथ। तो ग्राफ कौन सा हो सकता है भाई, ग्राफ कौन सा हो सकता है? अगर मैं यहाँ एक्स सी बनाऊँ, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी बताऊँ, तो इससे क्या होगा, अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है तो एक्स सी डिक्रीज हो रहा है, तो आप ग्राफ ऐसा बना सकते हो। तो आंसर कौन सा होगा, बी होगा आप लोगों के पास, ठीक है। कौन सा होगा भाई साहब, बी होने वाला है। क्लियर है चीज़ें, यस और नो? भाई ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसको आधे घंटे से कम टाइम में हम फिनिश कर दें, बीस पच्चीस मिनट में, ताकि सारे के सारे क्वेश्चन तुम्हें अच्छे से समझ में आए। ओके बेटा, चलो। और फ़ायदा भी तभी है कि हम रिवीजन कर लें जल्दी से जल्दी, जितने MCQ हो सारी टाइप्स हम कवर कर लें। नेक्स्ट नेक्स्ट बोला गया है, अच्छा ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ठीक है, मतलब जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का इंपॉर्टेंट है वो भी इंक्लूडेड है और जो बोर्ड्स के क्वेश्चन है वो भी यहाँ पे इंक्लूडेड है और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है। An alternating current generator has an internal resistance R G, मतलब एक जनरेटर है उसके पास इंटरनल रेजिस्टेंस आर जी है, एन इंटरनल रिएक्टेंस है उसके पास कितनी, X G. It is use to supply power to a passive load consisting of resistor R L and an reactance X L. मतलब यहाँ पे एक जनरेटर है भाई और जनरेटर का अपना एक रिएक्टेंस और रेजिस्टेंस बता दिया, वो किसको सप्लाई कर रहा है, एक लोड को सप्लाई कर रहा है और उसके पास भी अपना एक रेजिस्टेंस है और अपनी एक रिएक्टेंस है, ठीक है। For maximum power to be delivered from the generator to the load, कि भाई यहाँ से मैक्सिमम पावर यहाँ पे आ जाए तो यहाँ पे एक्सएल की जो वैल्यू है, किसकी वैल्यू, एक्सएल की, मतलब जो लोड की रिएक्टेंस की जो वैल्यू वो कितनी होनी चाहिए, किसके इक्वल होनी चाहिए। देखो यार एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। जब भी तुम्हें क्या बोला जाए, मैक्सिमम पावर बोला जाए, जब भी क्या बोला जाए, मैक्सिमम पावर बोला जाए, ठीक है, क्या बोला जाए भाई साहब, मैक्सिमम पावर बोला जाए, उसका मतलब ही क्या है? मैक्सिमम पावर का मतलब है कि रिएक्टेंस वहां पे कैसी होनी चाहिए भाई, जीरो होनी चाहिए। रिएक्टेंस वहां पे कैसी होनी चाहिए, जीरो। तो इसका मतलब अगर हम टोटल रिएक्टेंस की बात करें यहाँ पे एक्सएल प्लस एक्स जी वो जीरो के बराबर होनी चाहिए। मतलब एक्सएल अगर मैं देखूं तो वो किसके बराबर आएगा, माइनस एक्स जी के बराबर आने वाला है। क्लियर है, यस और नो? हो गया बेटा? किसी को दिक्कत कोई परेशानी अगर है तो कमेंट कर देना, बट मैं सारे क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में समझा के चल रहा हूँ तुम्हें। मैंने पहले ही बोला था कि जितने भी MCQ हैं सबके आंसर अगर लगे हुए हैं उनका मतलब ही क्या है, सिर्फ आप लोगों को जब पीडीएफ सेंड करी जाए तो आपको पता हो एग्जैक्ट आंसर क्या है, मीन्स गलती होने के चांसेस बहुत कम है। ओके, अगर मैं कोई सोल्यूशन करके तुम्हें दिखा रहा हूँ तो उससे पता लगता रहेगा कि भाई हाँ ये इसका आंसर रहेगा एक्चुअल में। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, the impedance in a circuit containing a resistance R, मतलब रेजिस्टेंस आप लोगों को दिया कितना है वन ओहम, और इंडक्टेंस दे रखी है कितनी है पॉइंट वन हेनरी, ठीक है, उनको सीरीज में कनेक्ट किया गया है और फ्रीक्वेंसी कितनी है फिफ्टी हर्ट्ज। और तुमसे बोला क्या है, क्या निकालना है, इंपिडेंस निकालना है भाई साहब। इंपिडेंस मतलब जेड। जब भी यार एल और आर या रजिस्टर या इंडक्टर, मतलब रजिस्टर एंड इंडक्टर सीरीज में लगे तो जेड को कैसे लिखेंगे, जेड को सिंपली लिखेंगे हम ऐसे R square plus X L का स्क्वायर। अब एक्स एल क्या होता है, एल ओमेगा होता है, एंड ओमेगा क्या होता है भाई, क्योंकि वो भी नहीं दिया तो उसकी वैल्यू भी पुट करनी पड़ेगी, वो होता है टू पाई फ्रीक्वेंसी। क्या होता है टू पाई फ्रीक्वेंसी और यहाँ पे एल, तो मीन्स ये बनेगा four pi square frequency square L square, क्योंकि हमें एक्सएल का स्क्वायर चाहिए। तो यहाँ पे रख दो, जेड की वैल्यू कितनी है R square plus four pi square frequency का स्क्वायर एल स्क्वायर। तो भाई साहब सारी की सारी चीज़ें तुम्हारे पास है। आर की वैल्यू ये रही, ठीक है, फोर पाई स्क्वायर की वैल्यू आप लोगों को पता ही कि पाई क्या होता है भाई, ठीक है, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर लिख देना या ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख देना, आपकी मर्जी है। फ्रीक्वेंसी तुम्हें दे रखा है फिफ्टी हर्ट्स, एल तुम्हें दे रखा है पॉइंट वन हेनरी। जब आप इसको सॉल्व करते हो तो जेड की वैल्यू हमारे पास आती है कितनी, एक हज़ार एक कुछ आएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ से बनेगा एक हज़ार इसको सॉल्व करने के बाद, और ये बनेगा एक, क्योंकि एक दे रखा तो एक हज़ार एक, मतलब लगभग लगभग आप इसको ऐसे बोल सकते हो कि ये आ, मतलब हम अगर इसको मान ले किसके बराबर, हज़ार के बराबर अगर मान ले ऐसे, तो यहाँ पे इसको मैं ऐसे लिख दूँ, माना है हमने, इसको मैं ऐसे लिख दूँ कि सौ इंटू दस लिख दूँ, बात तो वही बनेगी। तो सौ का अंडर रूट तो बाहर आ गया दस हो गया, और अंडर रूट अंदर दस हो गया, तो हमारे पास आंसर इज दिस. क्लियर है? ऐसे इस क्वेश्चन को हमने करना है। Next, the frequency of the output signal becomes dash times by doubling the value of the capacitance in LC oscillator circuit. अच्छा, LC oscillator circuit है तो उसके अंदर फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा और बोला है कि अगर हम C की वैल्यू को डबल कर दें तो क्या फर्क पड़ने वाला है। भाई देखो, ओमेगा क्या होगा, अंडर रूट एल बाई में C होगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वन अपॉन में अंडर रूट सी की वैल्यू को अगर मैं डबल कर रहा हूँ, मतलब टू एल सी कर दूँ, ये ओमेगा नया हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कितना हुआ कि ये ऐसे लिख दूँ मैं इसको, ध्यान से देखना, मैं इसको ऐसे लिख दूँ कि हो गया one upon under root two, और ये हो गया यहाँ पे कौन, one upon under root L C, ठीक है। तो ये टाइम्स कितना हो गया, वन बाई टू टाइम्स हो गया किसके लिए, ओमेगा के लिए। तो टाइम्स पूछा ना, becomes one by under root two times, ठीक है। आप इसको फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में पूरा लिखना चाहते हो, ऐसे अगर लिखना चाहते हो तो भी आंसर सेम आने वाला है भाई साहब। अगर आप इसको इस फॉर्म में लिखना चाहते हो तो भी आंसर आप लोगों का सेम आएगा। क्लियर है? एक बार फटाफट से बताओ, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिया करो, समझ आया? क्योंकि उसमें सी की वैल्यू को तो डबल कर रहे हैं भाई, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसलिए one by under root two times आने वाला है एग्जैक्ट आंसर, एग्जैक्ट आंसर आने वाला है one by under root two. Next, an AC circuit contains resistor R, capacitance C and inductor L in series with a source जिसका EMF दे रखा है ये। The current through the circuit is maximum when. यार सिंपल है, इन्होंने बोला कि एक सीरीज LCR सर्किट है, L C R circuit है जिसके अक्रॉस एक सप्लाई हमने कनेक्ट की हुई है और उसमें जो ई की वैल्यू है इस सोर्स की वो E naught sine omega T plus phi है। इन्होंने बोला कि करंट अगर हम इस सर्किट में चाहते हैं कैसा मैक्सिमम, मैक्सिमम करंट कब हो सकता है यार सीरीज एलसीआर के सर्किट में? वो तो रेजोनेंस पे हो सकता है। कहाँ पे हो सकता है? रेजोनेंस पे हो सकता है। और रेजोनेंस का फॉर्मूला कितना है, मतलब रेजोनेंस के लिए जो कंडीशन होती है वो क्या होती है? एक्सएल होती है किसके बराबर? एक्स सी के बराबर। अगर ये एल है, ये सी है और ये आर है, तो एक्सएल का मतलब एल ओमेगा, एक्स सी का मतलब one upon C omega. Means यहाँ से हम ये कंडीशन बोल सकते हैं कि ये कंडीशन होनी चाहिए। तो यार आंसर आ गया है हमारे पास। क्या आ गया आंसर? आप लोगों के सामने है। आंसर होगा omega L is equal to कितना? One by omega C. Omega L is equal to one by omega C होने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है बेटा? I hope कि इतनी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी और कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी आप लोगों को नहीं है। चलो एग्जैक्ट मैच कर लिया करो कि सही है या नहीं है आंसर, ठीक है। Next, to reduce the resonant frequency in an LCR series circuit with a generator, हम क्या कर सकते हैं? देखो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी को रिड्यूस करना है तो भाई आप लोग बोल सकते हो कि देखो ध्यान से देखना कि अगर मैं ओमेगा इज इक्वल टू लिखूं one upon under root L C होगा, कैसे होगा सर? देखो रेजोनेंट की कंडीशन है तो रेजोनेंस पे क्या होगा, X L is equal to X C होने वाला है, ठीक है, और ये होगा एल ओमेगा, ये होगा वन बाय सी ओमेगा होगा, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हें मिलेगा omega is equal to one by under root L C मिल जाएगा, ठीक है। या फिर तुम बोलो कि फ्रीक्वेंसी जो होगी वो क्या मिलेगी, one upon two pi under root L C मिलने वाली है। तो कहने का मतलब ये है, ये तुमसे ये पूछ रहा है कि अगर हमें रिड्यूस करना है, भाई रिड्यूस करना किसी भी फॉर्मूले में चेक कर लो, तो हम क्या कर सकते हैं। इन्होंने बोला the generator frequency should be reduced, रुको पूरा, to reduce the resonance frequency in an LCR series circuit with the generator, the generator frequency should be reduced. इससे तो काम चलने नहीं वाला। कैसे? Another capacitor should be added in parallel to the first. भाई एलसीआर सर्किट है, एलसीआर सीआर, कहने का मतलब यार पहले तो ये बात देखो, अगर मुझे फ्रीक्वेंसी रिड्यूस करनी है तो इसका मतलब यहाँ पे ये फैक्टर जो है ये इंक्रीज करने होंगे। तो अगर मैं सी को अगर इंक्रीज करना करना चाहूँ तो मुझे क्या करना होगा भाई? अगर मैं सी को इंक्रीज करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। सी को अगर मैं इंक्रीज करना चाहूँ तो क्यों ना इसके पैरेलल में मैं एक कैपेसिटर लगा दूं, क्योंकि पैरेलल में डायरेक्ट ऐड होगी ना capacitance, C one plus C two बनेगा और कैपेसिटेंस इंक्रीज होगी, इंक्रीज होगी तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो जाएगी। तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, another capacitor should be added in parallel to the first. जो पहले कैपेसिटर लगा हुआ है, पहला कैपेसिटर जो लगा हुआ है उसके पैरेलल में हमें एक कैपेसिटर लगाना होगा, ठीक है, यस और नो। हमें क्या करना है, चीज को बढ़ाना, किस चीज को, कैपेसिटेंस को बढ़ाना है। ओके बेटा, क्लियर हुआ इतना, यस और नो?
चलो next, which of the following combination should be selected for better tuning of an LCR circuit used for communication. ध्यान से सुनना, इन्होंने किसके लिए क्वेश्चन पूछा है? इन्होंने पूछा भाई साहब बेटर ट्यूनिंग के लिए। तो जब भी आप लोगों को बेटर ट्यूनिंग चाहिए होती है, किसी भी सर्किट को ट्यून करना होता है, तो हम डील करते हैं भाई साहब क्यू फैक्टर से। किससे डील करते हैं? क्यू फैक्टर से। और क्यू फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है one by R under root L by C, one by R under root L by C. Clear हुआ? अब यहाँ पे देखो, अगर मुझे क्यू क्या चाहिए, बेटर ट्यूनिंग, बेटर ट्यूनिंग का मतलब क्यू मुझे अच्छा चाहिए, इंक्रीज करना है, तो इसका मतलब एल डायरेक्टली है तो एल भी इंक्रीज होना चाहिए, और सी क्या है भाई, नीचे की तरफ है, तो सी कैसा होना चाहिए, लो होना चाहिए, कम होना चाहिए, और आर भी नीचे की तरफ है तो वो भी लो होना चाहिए, है ना। तो इन कॉम्बिनेशन में से देखो, इन कॉम्बिनेशन में से अगर हम सभी कॉम्बिनेशन को देखें, आर कैसा होना चाहिए, कम। कम किस में भाई, किसमें है, पंद्रह वाले में, ये पंद्रह सी वाले में है, ठीक है, सी वाले में ये रहा, ठीक है। उसके बाद एल ज़्यादा होना चाहिए, किसमें एल ज़्यादा है, इसी में ज़्यादा भाई। सी कम होना चाहिए, तो सी कम किस में है, इसमें पैंतीस है, इसमें पैंतालीस है, इसमें तीस है, इसमें तो इसी में है। तो एक कॉम्बिनेशन हमने सेट कर लिया भाई, ये वाला कॉम्बिनेशन जो है हमारे लिए सुटेबल होगा अगर हम बेटर ट्यूनिंग चाहते हैं। क्या चाहते हैं, अगर हम बेटर ट्यूनिंग चाहते हैं बेटा, क्लियर है। चलिए next, the selectivity of a series LCR AC circuit in large when. Simple है यार, सेलेक्टिविटी कौन होता है, सेलेक्टिविटी किस पे डिपेंड करती है, क्यू फैक्टर पे डिपेंड करती है, ठीक है। जो सेलेक्टिविटी है, सेलेक्टिविटी वो किस पे डिपेंड कर रही है, वो क्यू फैक्टर पे ही डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो क्यू फैक्टर का फॉर्मूला वही one by R under root L by C. तो क्या होना चाहिए, आर जो एल है वो लार्ज होना चाहिए, सी स्मॉल होना चाहिए, या फिर आर स्मॉल होना चाहिए। बट यहाँ पे सी का कोई जिक्र नहीं दिया हुआ किसी भी ऑप्शन में, देख लो इसमें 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 किसी में भी नहीं है। तो इसका मतलब, इसका मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ पे एल जो है वो लार्ज हो, लार्ज हो और आर जो है वो स्मॉल हो, तो आर स्मॉल होना चाहिए। तो ऑप्शन सी जो है वो आंसर रहने वाला है। और ये प्रीवियस ईयर में भी आया हुआ पहले क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है भाई साहब, ठीक है, क्लियर है। चलो next, in an AC circuit the voltage applied is E is equal to E naught sine omega t. भाई एक सर्किट है जिसके अंदर ई की वैल्यू दी है E naught sine omega t, और रिजल्टिंग करंट जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है कितना, I is equal to I naught sine omega t minus pi by two दिया हुआ है, minus pi by two. Power consumption भाई साफ पता लग रहा है, इनका जो फेस डिफरेंस आ रहा है वो 90 दिख रहा है। फेस डिफरेंस कितने का है, 90 का है, ठीक है, कितने का है, 90 का। और आप लोगों को पता है कि पावर के लिए क्या होता है, V R M S, I R M S, cos phi. Cos phi मतलब यहाँ पे जीरो डिग्री नहीं 90 है ना, 90 सॉरी जीरो नहीं है 90 है। और कोस 90 कितना होता है, कोस 90 होता है जीरो। सो पावर हो गई आप लोगों के पास जीरो, ठीक है।
ओके चलो next, in a series LCR circuit alternating EMF E है और करंट I है, उनकी इक्वेशन दे रखी है कितनी, V is equal to V naught sine omega t दिया है और I की equation the I is equal to I naught sine omega t plus pi by three दी हुई है, ठीक है। एवरेज पावर बतानी है, बड़ा सिंपल है, ध्यान से देखना। एवरेज पावर, एवरेज पावर कैसे निकलती है, V R M S I R M S cos phi, ऐसे निकलेगी। अब वी आर एम एस को कैसे लिखते हैं भाई, V naught by under root two. I R M S को कैसे लिखेंगे, I naught by under root two. Cos phi, phi कितना है यहाँ पे, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है फेस का, पाई बाई थ्री। तो इसका मतलब पाई बाई थ्री का मतलब सिक्सटी की बात कर रहे हैं हम, कोस सिक्सटी, और कोस सिक्सटी कितना होता है भाई साहब, zero thirty forty five sixty, sixty मतलब उधर जाएंगे तो वन बाई टू होने वाला है, कितना होने वाला है, वन बाई टू, ठीक है। हमने थोड़ा हैंड का वो जो है प्रोसीजर वो सीख रखा, तुम भी सीख सकते हो, मैंने इस पर ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है, बेसिक मैथमेटिकल टूल के ऊपर, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अब इसको अगर हम लिखें पी एवरेज को तो कितनी बनेगी, V naught under root two under root two अगर मल्टीप्लाई होंगे तो वो तो दो बन जाएगा, यहाँ पे आई नॉट हो गया, ठीक है, और ये इसकी वैल्यू कितनी हो चुकी है, वन बाई टू। तो आंसर कितना आएगा भाई साहब, आंसर आएगा V naught I naught by four answer आने वाला है, V naught I naught by four answer आने वाला है, तो आंसर ये रहा, ठीक है। मैंने पहले ही बोला था कि आंसर आप लोगों को पहले से दिए गए हैं, बट पूरी एक्सप्लेनेशन तुम्हें मिलने वाली है, पूरी की पूरी एक्सप्लेनेशन। चलो next, the power factor in an AC LR circuit, मतलब तुम्हें पावर फैक्टर बताना है भाई साहब, पावर फैक्टर, और उस सर्किट के लिए बताना है जिसमें एल और आर लगे हुए हैं, एल और आर लगे हुए हैं, उसका बताना है। तो यार पावर फैक्टर बिल्कुल सिंपल है, पावर फैक्टर क्या होता है, कोस फाई जो होता है वो राज की बात होती है, आर बाई जेड, ठीक है। तो आर लिखो क्योंकि आर है यहाँ पे, जेड कौन है, टोटल, मतलब इंपिडेंस लिखना है, वो कितना होगा, अगर ये एल है तो इसका इंपिडेंस कितना होगा, मतलब इसका रिएक्टेंस कितनी होगी एक्सएल, इसका कितना होगा आर, तो ये बनेगा कितना यहाँ पे, ये बनेगा R square plus XL, XL का मतलब एल ओमेगा उसका स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे होगा एल स्क्वायर, ये हो गया ओमेगा स्क्वायर, क्लियर हुआ इतना। अब इसके बाद देखिए, देखिए आंसर मैच कर लीजिएगा, ठीक है, आंसर मैच कर लीजिएगा, सेम आंसर है आर अपॉन अंडर रूट में R square plus L square omega square, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट तुम्हें बोला गया है an inductor of reactance one ohm and a resistance of two ohm and connected in series to the terminal of six volt AC source, मतलब 6 वोल्ट का आरएमएस दिया हुआ है, जो अप्लाई करते हैं वो आरएमएस ही होता है। Power dissipated in the circuit is, यहाँ पे एंगल नहीं दिया हुआ, तो भाई सिंपल तरीका है, P is equal to क्या होगा, V R M S I R M S, ठीक है। अरे ये क्या हुआ, एक मिनट रुको यार, हम्म पी इज इक्वल टू कितना होगा, V R M S, I R M S और कॉस फाई होने वाला है, ठीक है। एंगल नहीं दिया हुआ तो इसका मतलब क्या हम एवरेज पावर नहीं निकाल सकते क्या? निकाल सकते हैं। कैसे कि भाई कॉस फाई जो है, अच्छा ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ठीक है। कॉस फाई क्या होता है, आर बाई जेड होता है। तो इसका मतलब हम सबसे पहले जेड निकाल लेते हैं। जेड क्या होगा, जेड होगा यार, यहाँ पे कौन कौन लगा हुआ है, एक लगा हुआ है इंडक्टर और एक लगा हुआ है रजिस्टर, ठीक है। इंडक्टर की रिएक्टेंस दे रखी है वन ओम, मतलब डायरेक्ट दे रखा है, बस निकालना है तुम्हें। तो ये बनेगा वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, तो ये बन गया आप लोगों के पास जेड की value is under root five, Z की वैल्यू अंडर रूट फाइव, ठीक है। तो कोस फाइव आ चुका है हमारे पास कितना, आर की वैल्यू वन हो, आर की वैल्यू दो है, ये अंडर रूट फाइव है, ठीक है। चलो ये आ चुका है। अब वी आर एम एस दे रखा है भाई कितना है, छः वोल्ट है, बट I R M S नहीं दे रखा भाई, I R M S भी निकाल लेंगे। I R M S कैसे होगा, we by Z हम करने वाले हैं, V R M S, V R M S by total resistance हो जाएगा ना। तो भाई वी आर एम एस कितना है, छः, और जेड कितना है, जेड है हमारे पास कितना, अंडर रूट में फाइव, यहाँ पे कितना हुआ two by under root five, ठीक है। तो ये कितना बनेगा हमारे पास, ये बनेगा छत्तीस, छः दो को मल्टीप्लाई करो बारह, यहाँ पे सेवेंटी टू हुआ, नीचे हुआ पाँच, तो इसको मल्टीप्लाई कर लो, सही आंसर आएगा हमारा, ये आएगा सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई कितना, पाँच, तो फोर्टीन पॉइंट फोर आ रहा है, फोर्टीन पॉइंट फोर आ रहा है। पावर है तो इसलिए वोट में। यहाँ पे क्या कुछ नया सीखा हमने, ये नया सीखा कि जब भी हमें एंगल ना दिया हो तो भी हम निकाल सकते हैं, बस तुम्हें आज की बात पता होनी चाहिए, मतलब R by Z, cos factor, cos phi मतलब पावर फैक्टर जो आर बाई जेड है वो। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। ए ट्रांसफॉर्मर, अब ट्रांसफॉर्मर के ऊपर क्वेश्चन आ गया। Transformer is employed to convert DC into AC, नहीं भाई ये कन्वर्ट नहीं करता, एसी को डीसी में नहीं कन्वर्ट करता। ऑब्टेन ए सुटेबल डीसी, नहीं, ये सुटेबल एसी के काम आता है, ठीक है। चलिए next, the loss of energy in the form of heat in the iron core, core के अंदर कौन सा होता है यार, उसको क्या बोलते हैं, आयरन लॉस बोलते हैं। पहले भी बहुत बार पढ़ाया मैंने ये, अपने जो बड़े क्वेश्चन होते हैं, जो प्रीवियस ईयर होते हैं, उनके अंदर भी बहुत बार ये चीज़ें मैंने आप लोगों को पढ़ाई है, ठीक है बेटा, समझ आया इतना। क्या बोला है, क्या बोला है भाई, the loss of energy in the form of heat in the iron core of a transformer, वो कितनी होने वाली है, मतलब उसको क्या बोला जाता है, वो लॉस किस में हो रहा है भाई, कोर किसका बना होता है, soft iron core, iron core, तो वो आयरन लॉस होगा। क्या होगा, वो आयरन लॉस होने वाला है। चलो next, the core of any transformer is laminated, भाई किसी भी ट्रांसफार्मर के कोर को जब लेमिनेट किया जाता है, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि देखो जो कोर होगा वो क्या होगा, एक मास बॉडी की तरह बिहेव करता है। किसकी तरह बिहेव करता है? मास बॉडी की तरह बिहेव करता है। और मास बॉडी के अंदर एक करंट जनरेट हो सकता है, वो कौन सा होता है? Eddy current. तो इस एडी करंट के द्वारा जो लॉस होंगे उनको दूर करने के लिए उसको हम लैमिनेट करते हैं। बेटा एक चीज़ ध्यान में रखना कि इनको रिड्यूस किया जा सकता है, ज़ीरो नहीं किया जा सकता, बिल्कुल ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो reduce the energy loss due to eddy current. Clear हुआ? चलिए next, a step up transformer has transformation ratio, मतलब के की वैल्यू तुम्हें दे दी है कितनी, five by three. What is voltage, what is voltage in secondary, secondary में क्या वोल्टेज होगी? अगर प्राइमरी में वोल्टेज तुम्हें दे रखी है साठ, प्राइमरी में वोल्टेज दे रखी है तुम्हें साठ, तो भाई के का जो वैल्यू होगा वो V S upon V P के बराबर होता है। ये रेशो याद होगा सभी को। चलो तो तुम्हें वी पी निकालना है, नहीं वी एस निकालना है। तो वी एस अगर निकालते हैं तो वी एस का मतलब के इंटू वी पी कर देंगे, तो के की वैल्यू है five by three, V P की वैल्यू कितनी है साठ, तो ये इसको कट करेगा, दो और जीरो आ जाएगा, मतलब बीस आ जाएगा, और ये आ जाएगा सौ, बीस इंटू पाँच सौ, तो आंसर आ चुका है। क्लियर है? कुछ भी नहीं था, बिल्कुल आसान, simple. Next, the primary of a transformer has इतने टर्न्स, मतलब number of turns in primary is four hundred, while the secondary has turns this, secondary के अंदर दो हज़ार टर्न्स है। If the power output from the secondary at, मतलब पावर आउटपुट एट सेकेंडरी जो है वो एक हज़ार वोल्ट है, सॉरी पावर आउटपुट बोल रहा है ना भाई, पावर लिखेंगे फिर पावर। तो इन्होंने बोला if the power output from the secondary at एक हज़ार वोल्ट is बारह किलो वोल्ट, मतलब ये बारह kilo is ten raise to power three volt है। What is the primary voltage, अब प्राइमरी वोल्टेज निकालनी है भाई, सेकेंडरी तुम्हें दे रखी है, सेकेंडरी तुम्हें दे रखी है, प्राइमरी निकालनी है, सेकेंडरी तुम्हें दे रखी है, ठीक है। देखो ना सेकेंडरी दे तो रखी है। If the power output from the secondary कितने पे, एक हज़ार पे, तो भाई वो दे रखी है, सेकेंडरी की एक हज़ार दे रखी है। तो आप लोगों को रेशियो पता है, प्राइमरी वोल्टेज निकालना, तो आप लोगों को रेशियो पता है कि V S upon V P क्या होता है, N S upon N P होता है। तो तुम्हें क्या निकालना है, तुम्हें प्राइमरी का निकालना है। तो प्राइमरी अगर मैं निकालना चाहता हूँ तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, V S N P upon N S ऐसे, क्योंकि देखो ये इधर चला गया, वी एस एन पी हुआ, एन एस नीचे चला गया और ये इधर आ गया, ठीक है। तो वी एस की वैल्यू कितनी है भाई साहब, वी एस की वैल्यू है एक हज़ार, एक हज़ार। एन पी की वैल्यू कितनी है चार सौ और एन एस की वैल्यू कितनी है दो हज़ार, ठीक है। तो ये दो हज़ार से ये ज़ीरो कट चुकी है इसकी एक हज़ार की, और ये दो ने इसको कट किया, तो आंसर कितना आया प्राइमरी का आंसर आ गया भाई साहब 200। सिर्फ आप लोगों को एक वैल्यू पता होनी चाहिए, मतलब एक फॉर्मूला पता होना चाहिए ट्रांसफॉर्मेशन रेशो वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलो तो इसको चलो तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। Step down transformer is used on a 1000 volt line to deliver 20 ampere, मतलब डिलीवर का मतलब करंट भाई इतना वो देना चाहता है, डिलीवर मतलब निकल, निकालेगा तो सेकेंडरी से निकाल रहा है भाई, ठीक है। कितनी वोल्टेज पे, 120 वोल्टेज पे। Step down is used on, on मतलब इनपुट दे रहा है, तो इनपुट प्राइमरी में कितनी हुई, 1000 हुई, ठीक है। और वो तुमने अभी क्या बोल रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन की जो रेशो है, मतलब उसकी जो नॉट रेशो इट्स एफिशिएंसी, वो कितनी है, 80% है। तो इसको अगर हम सिंपल लिखें तो ये 80 बाई हंड्रेड बनेगा। तुमसे निकाल पूछा क्या जा रहा है, if the efficiency of the transformer the current drawn from the line is, मतलब भाई current drawn from the line, तो वो इनपुट करंट की बात कर रहा है। तो तुम्हें पता है कि एफिशिएंसी क्या होती है, आउटपुट पावर अपॉन में input power, means input power. यहाँ पे क्या होगा, efficiency is equal to V S I S, यहाँ पे क्या होगा वी पी आई पी. तो लिखो यहाँ पे ये एफिशिएंसी कितनी हुई, eighty by hundred, V S कितना हुआ भाई साहब एक सौ बीस, I S कितना हुआ ट्वेंटी, नीचे क्या हुआ आप लोगों के पास वी पी, वी पी कितना है एक हज़ार है, क्योंकि उस पर काम कर रहा है, एक हज़ार होगा ये, ठीक है। और I P हमें निकालना है, तो भाई ये ज़ीरो, ये ज़ीरो कट, एक ज़ीरो से ये ज़ीरो कट, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कट और ये से ये कट, तो हमारे पास कितना बचा, I P एक साइड आ जाएगा, यहाँ पे बचा चौबीस, यहाँ पे बचा आठ, तो तीन एम्पियर करंट हमारा आ चुका है। तो ये होगा आंसर। क्लियर बेटा? चलिए तो नेक्स्ट और लास्ट एग्जाम्पलर के ऊपर क्वेश्चन है, हाँ लास्ट है ये। The output of a step down transformer is measured to be, मतलब वी एस की वैल्यू दे दी है चौबीस वोल्ट है, कितनी है चौबीस वोल्ट है। When connected to a बारह वोल्ट लाइट बल्ब, मतलब पी एस भी दे दिया भाई बारह वोल्ट, जब उसको इतने से कनेक्ट किया जाता है, ठीक है, उसके आउटपुट इतनी होती है, तो पी एस भी दे दिया। तुमसे वैल्यू ऑफ पीक करंट क्या है वो निकालनी है, तो पी इज इक्वल टू क्या होता है, वी आई होता है, तो आई अगर मैं निकालना चाहता हूँ तो पी बाई में वी एस होगा, पी एस वी एस, तो पी कितना है बारह, ये कितना है चौबीस, और सिंपल होगा टू, तो ये कितना हुआ पॉइंट फाइव हुआ। बट ये सेकेंडरी का करंट हुआ ना भाई, ठीक है, सेकेंडरी का करंट हुआ, लेकिन हमें बोला था value of the peak current, तो भाई करंट देखो आई एस कितना होगा, I naught by under root two होगा, क्योंकि इसी को तो हम I R M S बोल रहे हैं, तो I naught into I S under root two, तो ये कितना बनेगा point five into under root two, तो इसको आप मल्टीप्लाई कर लो तो हमारे पास कितना आंसर आने वाला है, हमारे पास कितना आंसर आने वाला है, इसको करो आप मल्टीप्लाई, देखो पॉइंट फाइव है, एक मिनट रुको मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, point five point five into under root two, तो ये बनेगा हमारे पास कितना पॉइंट सेवन जीरो सेवन कैसा है कोई हमारे पास, क्या ऐसा है हमारे पास कोई यहाँ पे आंसर? क्यों ना इसको हम ऐसे कर लें, देखो इसको ऐसे कर लें, आई नॉट की वैल्यू जो है वो कितनी है, I S under root two है। ये कितना आया हमारे पास, आई एस पॉइंट फाइव, मतलब वन बाई टू, ये अंडर रूट टू है। तो क्या हम इसको ऐसे कर लें, under root two by two into under root two by under root two, means ये बनेगा आप लोगों के सामने दो नीचे दो अंडर रूट टू, ये कट हो गया तो one by under root two आने वाला है। तो बात तो वही बनेगी, बात तो वही बनने वाली है। देखो ध्यान से, ए, एक मिनट रुको, ये होगा one divided by under root two, वही आंसर, ठीक है। तो one by one by under root two, यही है, हाँ, तो यही है हमारा आंसर भाई साहब, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के MCQ, जितना जल्दी हो हमने कोशिश करी इनको निबेड़ा जाए, ख़त्म किया जाए, और लगभग लगभग पैंतीस छत्तीस मिनट में इसको निपटा दिया गया, ठीक है। तो पढ़ लो यार, और इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो बहुत जल्द आ रहा है, ठीक है। चलो, तो इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त, और मिलते हैं जल्दी से हमारे नए सेशन में। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।